आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which phase corresponds to the interval between mitosis and initiation of DNA replication? Cell cycle में डीएनए replication होती है एस फेज में, और माइटोटिक के लिए एक अलग फेज है माइटोटिक फेज या एम फेज। यहाँ बात हो रही है CELL CYCLE की, क्योंकि ये जितने भी फेज हैं जी वन, जी टू, एस, ये सब किसके हैं? CELL CYCLE के। तो CELL CYCLE क्या होती है? It is a series of events that takes place in cell as it grow and divide. यानी कि ग्रोथ और डिवीजन जैसे इवेंट्स किसी सेल में एक खास सीरीज में होंगे, और ये सीरीज कैसी होगी? साइक्लिक। साइक्लिक मींस अपने आप को एक फिक्स्ड इंटरवल के बाद रिपीट करेगी। CELL CYCLE के इवेंट्स शॉर्टली अगर हम समझें तो उसमें एक है एम फेज और दूसरा है एस फेज। जब सेल अपने एम फेज में आ जाएगा, यानी कि उसने अपनी एक साइकिल कंप्लीट कर लिया और इसके बाद वो डायरेक्ट एस फेज में नहीं जाएगा, उससे पहले वो कुछ प्रोटीन बनाएगा, वो उसको हम कहेंगे गैप वन स्टेज। जब सेल अपनी एस फेज कंप्लीट कर लेगा तो वो डायरेक्टली एम फेज में नहीं जाएगा, वो एक गैप लेगा जिसको हम कहेंगे गैप टू या जी टू फेज। तो एम फेज, माइटोटिक फेज और एस फेज के बीच वाला जो पार्ट है उसको हम कहेंगे जी वन, जी वन या gap one phase. So correct answer है नंबर वन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।